पाठ छ, शब्द रचना। Word formation prefix suffix and compounds आप जानते हैं कि रचना के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। हिंदी में यौगिक शब्दों की रचना तीन प्रकार से होती है, उपसर्ग द्वारा, प्रत्यय द्वारा और समास द्वारा। एक, उपसर्ग, प्रीफिक्स। निम्नलिखित शब्दों को ध्यान से पढ़िए। दुर्बल, दुर जमा बल, अधर्म, अ जमा धर्म, पराजय, परा जमा जय, निर्गुण, निर जमा गुण। ये सभी शब्द शब्दांशों से जुड़कर बने हैं। दुर, परा, अ तथा निर शब्दों के जुड़ जाने से क्रमशः मूल शब्द बल, जय, धर्म तथा गुण के मूल अर्थ में परिवर्तन आ गया है। ऐसे शब्दांश उपसर्ग कहलाते हैं। वे शब्दांश जो शब्द के आरंभ में जुड़कर उसके अर्थ में विशेषता उत्पन्न करते हैं या उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग की विशेषताएँ। उपसर्गों का स्वतंत्र रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता। ये अन्य शब्दों के पूर्व लगकर उनका अर्थ बदल देते हैं। उपसर्ग मुख्यतः तीन प्रकार के हैं। एक, संस्कृत भाषा से आए उपसर्ग। दो, संस्कृत भाषा के प्रभाव से हिंदी में विकसित उपसर्ग। तीन, विदेशी भाषाओं से आए उपसर्ग, आगत उपसर्ग। आइए उपसर्ग से बने शब्दों का अध्ययन करें। एक, संस्कृत भाषा के उपसर्ग। उपसर्ग अर्थ, उपसर्ग युक्त शब्द। अति, बहुत अधिक, अत्यंत, अत्याचार, अतिरिक्त, अति प्राचीन, अत्यधिक, अधि, ऊँचा या श्रेष्ठ, अधिकार, अधिकरण, अध्यादेश, अधिपति, अधिनायक, अनु, पीछे, बाद में या गौण, अनुभव, अनुरोध, अनुशासन, अनुराग, अनुसार।
अप, अनुचित या बुरा। अपकार, अपमान, अपवाद, अपयश, अपव्यय, अपहरण। अभी, सामने, चारों ओर या वैशिष्ट्य। अभिमान, अभिनय, अभिप्राय, अभ्यास, अभिशाप, अभियोग। अव, बुरा, हीन या उप। अवनति, अवगुण, अवतरण, अवशेष। आ, तक, समेत। आकंठ, आजन्म, आदान, आजीवन, आचरण। उत, ऊँचा, श्रेष्ठ, ऊपर। उच्चारण, उल्लंघन, उत्थान, उद्घाटन, उद्योग। उप, निकट, समान, गौण। उपकृत, उपग्रह, उपमंत्री, उपवन, उपसंहार। दुर, बुरा और कठिन। दुराचार, दुर्घटना, दुर्भाग्य, दुर्बल, दुर्गुण। निर, रहित, निषेध या बिना। निरपराध, निरादर, निर्धन, निर्गुण, निर्विघ्न। नि, निषेध, निपुणता, अधिकता। नियम, निवास, निबंध, नियोग, निवारण। परा, विपरीत, पराजय, पराक्रम, पराभव। परि, चारों ओर के अर्थ में। परिक्रमा, परीक्षा, परिकल्पना, परिपूर्ण, परिवर्तन। प्र, अधिक या आगे। प्रकृति, प्रसिद्धि, प्राध्यापक, प्राचार्य, प्रगति। प्रति, हर एक, विरुद्ध या सामने। प्रतिध्वनि, प्रत्येक, प्रतिरक्षण, प्रत्यक्ष। प्रतिवादी, वि, विशेषता, भिन्नता या अभाव।
विजय, विनाश, विदेश, विभाग, वियोग, सम, अच्छा, संयोग, संकल्प, संजय, संन्यासी, संपूर्ण, संतोष, सु, शुभ या सहज, सुगम, सुपथ, सुकर्म, सुपुत्र, सुशिक्ष। दो, हिंदी के उपसर्ग। उपसर्ग, अर्थ, उपसर्ग युक्त शब्द। अ, अभाव, निषेध, अछूत, अथाह, अभागा, अपढ़, अध, आधा, अध खिला, अध पका, अध जला, अध कचरा, अध पचा। अन, निषेध, अभाव, अनजान, अनसुनी, अनदेखी, अनबन, अनमना, उन, एक कम, उन्नीस, उनतीस, उनतालीस, उनचास, कु, बुरा, कुढंग, कुचाल, कुचक्र, कुपुत्र, चौ, चार, चौमासा, चौराहा, चौकन्ना, चौपाई, चौपाया, नि, रहित, निडर, निकम्मा, निहत्था, निठल्ला, निगोड़ाझ। पर, दूसरी पीढ़ी का, परदादा, पर नाना, पर पोता। भर, भरा हुआ, भरपेट, भरमार, भरपूर, भरसक। तीन, आगत उपसर्ग, अरबी फारसी। उपसर्ग, अर्थ, उपसर्ग युक्त शब्द। ऐन, ठीक, पूरा, ऐन वक्त, ऐन मौका। कम, थोड़ा हीन, कम खर्च, कमज़ोर, कम अक्ल, कम उम्र, कम कीमत। खुश, अच्छा, खुशबू, खुशदिल, खुशखबरी, खुशनसीब, खुशकिस्मत। गैर, भिन्न, गैर हाजिर, गैर सरकारी, गैर कानूनी, गैर ज़िम्मेदारी।
ना नहीं, नालायक, नापसंद, नासमझ, नाबालिग, नादान, बद, बुरा, बदनाम, बदसूरत, बदकिस्मत, बदबू, बददुआ, बे, अभाव, बेवजह, बेअदब, बेअक्ल, बेदाग, बेबुनियाद, ला, बिना, लावारिस, लाजवाब, लाचार, लापरवाह, लाइलाज। हम, साथ, हम सफ़र, हम जोली, हम दम, हम उम्र, हम वतन, हर, प्रत्येक, हर माह, हर साल, हर दिल, हर दम। चार, अंग्रेज़ी के उपसर्ग। उपसर्ग, अर्थ, उपसर्ग युक्त शब्द। वाइस, उपसहायक। Vice chancellor, vice principal, vice president. Sub, अधीन, नीचे। Sub inspector, subway, sub division. Head, प्रमुख। Head clerk, headmaster. Deputy, सहायक। Deputy collector, deputy commissioner. Chief, प्रमुख। Chief justice, chief minister. कुछ शब्दों में एक से अधिक उपसर्गों का प्रयोग होता है। व्याकरण बराबर वि जमा आ जमा करण। अप्रत्यक्ष बराबर अ जमा प्रति जमा अक्ष। समालोचना सम जमा आ जमा आलोचना। पर्यावरण परि जमा आ जमा वरण। प्रत्युपकार प्रति जमा उप जमा कार। सुसंगठित सु जमा सम जमा गठित। असुरक्षित अ जमा सु जमा रक्षित। निरभिमानी निर जमा अभि जमा मानी। समाचार सम जमा आ जमा चार। प्रत्यालोचना प्रति जमा आ जमा लोचना।
हमने सीखा, वे शब्दांश जो मूल रूप से पहले जुड़कर शब्दों के अर्थ में परिवर्तन और विशेषता ला देते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। उपसर्गों का स्वतंत्र प्रयोग नहीं होता। हिंदी भाषा में मुख्य रूप से तीन प्रकार के उपसर्ग प्रयोग में लाए जाते हैं। संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, अरबी, फारसी, अंग्रेज़ी के उपसर्ग। प्रत्यय, सफिक्स। निम्नलिखित का और खा शब्दों को ध्यान से पढ़िए। क, ख। लिख जमा आवट बराबर लिखावट। घबरा जमा आहट बराबर घबराहट। पढ़ जमा आई बराबर पढ़ाई। लड़का जमा पन बराबर लड़कपन। दुकान जमादार बराबर दुकानदार। नमक जमा ईन बराबर नमकीन। खंड क के पदों के पीछे शब्दांश जोड़ने से नए शब्द बन गए हैं। आवट, आहट, आई, पन, दार, ईन आदि शब्दांशों का अपना कोई अर्थ नहीं होता, लेकिन ये शब्दांश शब्द के पीछे जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जो शब्दांश धातु रूप या शब्द के अंत में लगकर नए शब्दों का निर्माण करते हैं, उन्हें प्रत्यय कहते हैं। पढ़ आई, पढ़ाई, पढ़ आना, पढ़ाना, पढ़ आकू, पढ़ाकू, रंग ईन, रंगीन, रंग ईला, रंगीला, रंग आई, रंगाई। प्रत्यय के भेद। प्रत्यय मुख्य दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कृत प्रत्यय, जो प्रत्यय क्रिया की धातुओं में लगकर संज्ञा या विशेषण शब्दों का निर्माण करते हैं, वे कृत प्रत्यय कहलाते हैं। इनसे बनने वाले शब्दों को कृदंत कहते हैं। हिंदी के कृत प्रत्यय प्रत्यय नवनिर्मित शब्द। एक, अक्कड़, घुमक्कड़, भुलक्कड़, पियक्कड़। दो, अन, ढक्कन, मनन, चिंतन, मरण।
तीन, आ, भटका, देखा, सोचा, समझा, लिखा। चार, आई, लिखाई, पढ़ाई, कमाई, पिटाई, चढ़ाई। पाँच, आऊ, कमाऊ, टिकाऊ, बिकाऊ, चलाऊ। छ, आकू, लड़ाकू, पढ़ाकू। सात, आन, लगान, चालान, मिलान, उड़ान। आठ, आव, बहाव, कटाव, बचाव, खिंचाव। नौ, आवट, बनावट, थकावट, मिलावट, सजावट, लिखावट। दस, आवना, डरावना, लुभावना, सुहावना। ग्यारह, आवा, भुलावा, दिखावा, बुलावा, पहनावा। बारह, आलू, झगड़ालू, लजालू। तेरह, आहट, मुस्कराहट, घबराहट, चिल्लाहट। चौदह, ई, हँसी, झिड़की, बोली, घुड़की। पंद्रह, औती, मनौती, फिरौती। सोलह, औना, बिछौना, खिलौना। सत्रह, क, लेखक, पालक, चालक, पाठक। अठारह, कर, लिखकर, जानकर, गिनकर, सोकर। उन्नीस, त, बचत, लिखत, पढ़त, खपत। बीस, ना, खाना, पीना, जाना, बैठना, सोना। इक्कीस, या, खाया, पाया, गया, सोया, बोया। बाईस, वाई, सुनवाई, कटवाई, लगवाई, तुलवाई। संस्कृत के कृत प्रत्यय। प्रत्यय नवनिर्मित शब्द। एक, अन, गमन, भवन, करण, श्रवण, चलन। दो, अनीय, गोपनीय, पठनीय, करणीय। तीन, आ, पूजा, इच्छा, विद्या। चार, ई, त्यागी, उपकारी। पाँच, उक, भिक्षुक, भावुक।
छ क, सेवक, पाठक, गायक, कारक। सात, य, देय, पेय, गेय। आठ, ता, दाता, विक्रेता, कर्ता, अभिनेता। नौ, व्य, कर्तव्य, श्रव्य, लब्धव्य। दस, स्थ, गृहस्थ, स्वस्थ, दूरस्थ। ग्यारह, ऐया, शय्या, नैया। तद्धित प्रत्यय, जो प्रत्यय संज्ञा, विशेषण, सर्वनाम आदि के साथ लगकर नए शब्द बनाते हैं, वे तद्धित प्रत्यय कहलाते। प्रत्यय नवनिर्मित शब्द। एक, आ, भूखा, प्यासा, मैला, प्यारा, ठंडा। दो, आई, बुराई, मिठाई, चतुराई, ठकुराई। तीन, आना, सालाना, जुर्माना, रोजाना। चार, आनी, जेठानी, देवरानी, मेहतरानी, पंडितानी। पाँच, आर, सुनार, लुहार, चमार। आरी, भिखारी, जुआरी, पुजारी। सात, आस, मिठास, खटास, भड़ास। आठ, आहट, कड़वाहट, घबराहट, चिकनाहट। नौ, इक, भौगोलिक, साहित्यिक, धार्मिक, दैनिक, नैतिक। दस, इन, लुहारिन, पुजारिन, कहारिन, सुनारिन। ग्यारह, इया, रसोईया, बिटिया, डिबिया, दुखिया। बारह, ई, धनी, लालची, चाची, पहाड़ी, गरीबी। तेरह, ईन, नमकीन, रंगीन, शौकीन। चौदह, ईला, चमकीला, नुकीला, रसीला, बर्फीला, जहरीला। पंद्रह, एरा, चचेरा, ममेरा, अंधेरा, सपेरा।
सोलह, कार, कथाकार, नाटककार, चित्रकार, कलाकार। सत्रह, दार, दुकानदार, ईमानदार, लेनदार, देनदार। अठारह, वां, पांचवा, दसवां, आठवां, सातवां। उन्नीस, वाला, रिक्शा वाला, चाय वाला, इक्के वाला, तांगे वाला। बीस, हारा, लकड़हारा, सर्वहारा। संस्कृत के तद्धित प्रत्यय। प्रत्यय नवनिर्मित शब्द। एक, आलू, दयालु, श्रद्धालु, कृपालु। दो, इत, पुष्पित, अंकित, पल्लवित, शोभित। तीन, इमा, कालिमा, महिमा, नीलिमा, लालिमा। चार, ईय, स्वर्गीय, भारतीय, शासकीय। पाँच, इल, पंकिल, धूमिल, जटिल। छ, तम, श्रेष्ठतम, महानतम, घोरतम, उच्चतम। सात, त्व, कवित्व, अमरत्व, मनुष्यत्व, लघुत्व। आठ, ता, महानता, लघुता, एकता, मानवता। नौ, नीय, गोपनीय, आदरणीय। दस, वान, गुणवान, बलवान, धनवान, दयावान। आगत प्रत्यय। प्रत्यय नवनिर्मित शब्द। एक, अंदाज, तीर अंदाज, गोल अंदाज। दो, इश, फरमाइश, कोशिश, आजमाइश। तीन, दान, कलमदान, इत्रदान, पीकदान। चार, मंद, अक्लमंद, दौलतमंद, जरूरतमंद। पाँच, बाज, चालबाज, धोखेबाज, पतंगबाज। उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का एक साथ प्रयोग कर नए नए शब्द बनाए जाते हैं, जैसे शब्द उपसर्ग, शब्द प्रत्यय। एक, अपमानित, अप मान इत। दो, अधार्मिक, अ धर्म इक। तीन, उपकारक, उपकार क। चार, अभिमानी, अभिमान ई। पाँच, अप्रत्याशित, अ जमा प्रति, आशा इत।
छह, परिपूर्णता परिपूर्णता। सात, बेचैनी बे चैन ई। आठ, निर्दयी निर्दया ई। नौ, अनुदारता अन उदारता। दस, अलौकिकता अलोक इक जमाता। हमने सीखा, शब्दों के अंत में लगाए गए शब्दांश प्रत्यय कहलाते हैं। प्रत्यय के दो भेद हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। धातुओं अथवा क्रियाओं के अंत में लगकर नए शब्दों का निर्माण करने वाले प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। संज्ञा, सर्वनाम तथा विशेषण के अंत में जुड़ने वाले प्रत्यय तद्धित प्रत्यय कहला। तीन, समास, कंपाउंड। शब्दों का निर्माण अनेक तरीकों से होता है। कुछ उपसर्ग प्रत्यय से बनते हैं तो कुछ संधि से निर्मित होते हैं। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनकी रचना ऐसे दो शब्दों से होती है जिनमें कोई संबंध होता है या हो सकता है, जैसे बैल की गाड़ी। यहाँ बैल और गाड़ी में संबंध है। बैल की गाड़ी, बैलगाड़ी, बैल जमा गाड़ी। विद्या के लिए आलय, विद्यालय, विद्या जमा आलय। दस हैं आनन जिसके, दशानन, दस जमा आनन। चार राहों का समूह, चौराहा, चौ जमा राहा। चित्र के नीचे दिए गए शब्दों को संक्षिप्त करके नए शब्द बनाए गए हैं। इसी शब्द रचना विधि को समास कहते हैं। परस्पर संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को समास कहते हैं। समस्त पद समास रचना में दो या दो से अधिक पद होते हैं। पहले पद को पूर्व पद कहते हैं और दूसरे पद को उत्तर पद कहते हैं। इन दोनों पदों के मेल से एक नया शब्द बनता है जिसे समस्त पद कहते हैं।
समास विग्रह। जब समस्त पद के सभी पद अलग अलग किए जाते हैं तो उसे समास विग्रह कहते हैं। जैसे माता पिता समस्त पद का विग्रह है माता और पिता। समास के भेद। समास छह प्रकार के होते हैं। समास के भेद। अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास। एक, अव्ययी समास। निम्नलिखित समस्त पदों और उनके विग्रह पर ध्यान दीजिए। आजीवन, जीवन भर, यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार, प्रतिदिन, प्रत्येक दिन, भरपेट, पेट भर कर। इन सभी समस्त पदों में पहला पद आ, यथा, प्रति तथा भर अव्यय हैं। इन अव्ययों के योग से संपूर्ण पद अव्यय या क्रिया विशेषण बन गया है। जिस समास में पहला पद अव्यय हो तथा समस्त पद अव्यय बन जाता हो, वह अव्ययी भाव समास कहलाता है। अव्ययी भाव समास के अन्य उदाहरण, यथाविधि, विधि के अनुसार, प्रत्यक्ष, आँखों के सामने, बेखटके, बिना खटके के, यथोचित, जो उचित हो। दो, तत्पुरुष समास। निम्नलिखित समस्त पदों पर ध्यान दीजिए। राष्ट्रपति भवन, बराबर राष्ट्रपति का भवन, राजा का महल, बराबर राजमहल, जेब खर्च, बराबर जेब के लिए खर्च, अकाल पीड़ित, बराबर अकाल से पीड़ित। अर्थ की दृष्टि से राष्ट्रपति भवन, राजमहल, जेब खर्च तथा अकाल पीड़ित समस्त पदों में दूसरा पद प्रधान है। राष्ट्रपति भवन राष्ट्रपति का नहीं, भवन का बोध करा रहा है। राजमहल राजा का नहीं, राजमहल का बोध करा रहा है। जेब खर्च में जेब नहीं, खर्च मुख्य है तथा अकाल पीड़ित में अकाल की ओर संकेत नहीं है, बल्कि अकाल से पीड़ित की ओर संकेत है। यहाँ दूसरा पद प्रधान है, अतः ये सभी तत्पुरुष समास के उदाहरण हैं। जिस समास में दूसरा पद प्रधान हो, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं।
आपने ध्यान दिया होगा कि विग्रह करते समय दोनों पदों के बीच का के लिए से परसर्ग विभक्तियाँ आई हैं तथा समस्त पद बनाते समय इन विभक्तियों परसर्गों का लोप हो गया है। तत्पुरुष समास के उदाहरण क कर्म कारक की विभक्ति परसर्ग को का लोप। ग्रामगत, ग्राम को गत, गया हुआ। मरणासन, मरण हो आसन, पहुँचा हुआ। माखन चोर, माखन को चुराने वाला। सर्वप्रिय, सर्व, सब को प्रिय। ख करण कारक की विभक्ति परसर्ग से या के द्वारा का लोप। तुलसीकृत, तुलसी द्वारा कृत। हस्तलिखित, हस्त, हाथ से लिखित। रेखांकित, रेखा से अंकित। मन घड़ंत, मन से गढ़ा हुआ। ग संप्रदान कारक की विभक्ति परसर्ग के लिए का लोप। परीक्षा केंद्र, परीक्षा के लिए केंद्र। हथकड़ी, हाथ के लिए कड़ी। देशभक्ति, देश के लिए भक्ति। विद्यालय, विद्या के लिए आलय। घ अपादान कारक की विभक्ति परसर्ग से का लोप। भयभीत, भय से भीत। रोग मुक्त, रोग से मुक्त। पदमुक्त, पद से मुक्त। जन्मांध, जन्म से अंधा। संबंध कारक की विभक्ति परसर्ग का के की का लोप। राजकुमार, राजा का कुमार। समयानुसार, समय के अनुसार। राजसभा, राजा की सभा। सेनापति, सेना का पति। च अधिकरण कारक की विभक्ति परसर्ग में पर का लोप। वनवास, वन में वास। गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश। आत्मविश्वास, आत्म पर विश्वास। घुड़सवार, घोड़े पर।
तीन, कर्मधारय समास। निम्नलिखित उदाहरणों पर ध्यान दीजिए। चंद्रमुख, चंद्र के समान मुख, नील कमल, नीला कमल। चंद्रमुख में मुख की उपमा चंद्र से की गई है। नील कमल में नील विशेषण है, कमल विशेष्य है। यहाँ दोनों पदों में उपमेय उपमान तथा विशेषण विशेष्य का संबंध है। यहाँ कर्मधारय समास है। जहाँ दोनों पदों में उपमेय उपमान या विशेषण विशेष्य का संबंध हो, वहाँ कर्मधारय समास होता है। कर्मधारय समास के कुछ उदाहरण देखिए। कमल नयन, कमल के समान नयन। घनश्याम, घन के समान श्याम। नील गाय, नीली गाय। महाराज, महान राजा। कर कमल, कमल के समान कर। अंधकूप, अंधा कुआँ। चार, द्विगु समास। जहाँ पहला पद संख्यावाची हो, वहाँ द्विगु समास होता है। जैसे चवन्नी, चार आनों का समूह। समाहार, तिरंगा, तीन रंगों का समूह। यहाँ चवन्नी में चार तथा तिरंगा में तीन प्रथम पद संख्यावाची हैं, अतः यहाँ द्विगु समास है। नवरात्र, नव नौ रातों का समूह। समाहार, सप्ताह, सात दिनों का समूह समाहार। त्रिफला, तीन फलों का समाहार। चौराहा, चार राहों का समूह। दुवन्नी, दो आनों का समूह। पंचवटी, पाँच वटों का समूह। पाँच, द्वंद्व समास। नीचे लिखे समस्त पदों पर ध्यान दीजिए। दिन रात, दिन और रात। माता पिता, माता और पिता। राधा कृष्ण, राधा और कृष्ण। सुख दुख, सुख और दुख। आपने देखा कि विग्रह करने पर दोनों खंड समान हैं। ये द्वंद्व समास का उदाहरण है।
जिस समास में दोनों पद समान हो, वह द्वंद्व समास कहलाता है। द्वंद्व समास के अन्य उदाहरण हैं, अपना पराया, अपना और पराया, गुरु शिष्य, गुरु और शिष्य, पाप पुण्य, पाप और पुण्य, राजा रंक, राजा और रंक। छह बहुव्रीहि समास, त्रिलोचन, तीन लोचन है जिसके, अर्थात शिव। वीणा पाणी, वीणा है हाथ में जिसके, अर्थात सरस्वती। निम्नलिखित समस्त पदों तथा विग्रहों पर ध्यान दीजिए। नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, अर्थात शिवजी। पीतांबर, पीत, पीला है अंबर वस्त्र जिसके, अर्थात विष्णु। चक्रपाणि, चक्र है पाणी हाथ में जिसके, अर्थात विष्णु। दशानन, दश दस है आनन सिर जिसके, अर्थात रावण। आपने देखा कि समस्त पद में पहला पद तथा दूसरा पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत कर रहे हैं। यहाँ तीसरा पद प्रधान है। जिस समास में समास का कोई पद प्रधान न हो तथा समस्त पद किसी अन्य अर्थ का वाचक हो, उसे बहुव्रीहि समास कहा जाता है। बहुव्रीहि समास के अन्य उदाहरण, लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, गणेश, चतुर्मुख, चार हैं मुख जिसके, ब्रह्मा, एक दंत, एक है दांत जिसका, गणेश। ध्यान दीजिए, कई समस्त पद बहुव्रीहि, कर्मधारय तथा द्विगु समासों के रूप में प्रयुक्त होते हैं। कौन सा पद किस समास का उदाहरण है, यह निर्णय उनके विग्रह को देखकर ही किया जा सकता है। जैसे पीतांबर, पीत जमा अंबर, कर्मधारय। पीतांबर, पीत है अंबर जिसके, अर्थात श्री कृष्ण, बहुव्रीहि। त्रिफला, त्रि तीन फलों का समूह, समाहार, द्विगु। त्रिफला, तीन फलों वाली औषधि, बहुव्रीहि।
हमने सीखा, परस्पर संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक पदों के मेल को समास कहते हैं। पदों के मेल से बनने वाले शब्द को सामासिक शब्द या समस्त पद कहा जाता है। समस्त पदों के बीच हुए संबंध को अलग करने की प्रक्रिया समास विग्रह कहलाता है। समस्त पद में मुख्यतः दो पद होते हैं, पूर्व पद, उत्तर पद। समास के छह भेद हैं। तत्पुरुष समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास, अव्ययी भाव समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि।